टॉप बेस्ट स्मार्ट वाच अंडर 15,000 तो यार अगर आपको 15,000 के बज़र रेंज में टॉप बेस्ट स्मार्ट वाच जानी हैं तो आज इसी टॉपिक की बात करेंगे जादे समय खराब नहीं करते हैं नम्बो फाइब की नम्बू 5 की बात करो नम्बू 5 पर यार मैंने रखिया होनर वाच मैजिक 2 को अगर इस स्मार्ट वाच की मैं बात करूँ तो सबसे पहले अगर आपका बज़ेट 12,000 है यार इस प्राइस रेंज में आपको ये स्मार्ट वाच देखने को मल जाती है मैं आपको बता देना चा कर सकते हो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपको एमवलेट डिस्प्ले देखने को मिल जाती है प्लस आप वाच पेशे से लगा सकते हो अपनी फोटोस का जो की एक प्लस पड़ देखने को मिल जाता है 40 डेस का बैटरी बैक अप परवाइड कर देती है कारन एवाच चिपसेट के साथ देखने को मिलती है 15 पुर्ट मोड मिल जाते हैं लाइक अगर आप रनिंग करते हो करते हो योका करते हो हाइकि एंग करते हो सायक्लिंग करते हो आप सबी के लिए ये स्मार्ट बाच परफ़ेक्ट डील होने वाली है स्प्यो टू मॉनिटर मिल जाता है जो कि आपके blood में oxygen कितना है कितना नहीं है वो आपको major करके बता देता है प्लस आपको swimming, heart rate, monitor बगारा भी मिल जाता है female tracking मिल जाता है जिसके साथ आप अपने periods बगारा track कर सकते हो आपको built-in speaker and microphone भी देखने को मिल जाता है इसके और भी बहुत specification देखने को मिलते हैं मैं आपको deeply नहीं बता रहा है because मेरी वीडियो का length जादा हो जागा so that's why अगर आपने खुद ने चावड करनी है मैंने आपको पहले भी रिपीड कर दिया कि bind link सभी के आपको description box में देखने को मिल जाएंगे अगर आपने purchase करनी है purchase कर सकते हो अगर आपने चावड करनी है चावड भी कर सकते हो जाता समय खराब नहीं करते अब या आगे बात करते है number 4 की number 4 की बात करूँ number 4 पे यार मैंने रखी है Amazfit T-rex Pro को अगर इससे smart watch की बात करूँ इसका price range की सबसे पहले बात करते है आपको 12,999 के budget range में ये smart watch देखने को मिल जाती है ये smart watch आपको 3 colors में देखने को मिल जाती है plus मैं आपको बता देना चाहता हूँ आपको military gear certified देखने को मिल जाती है तो build quality बहुत अगड़ी होने वाली है waterproof तो बहुत अगड़ा होने वाला है मतलब अगर आप पैसे पे कर देते हो आपके पैसे घराब नहीं होने वाले आप इस smart watch gear जा सकते हो plus आपको 1080 water resistant watch मिल जाती है plus look and material बहुत ही अपर देखने को मिल जाता है silicon strap के साथ आता है skin friendly and navigation आपको देखने को मिल जाता है SPO2 monitor मिल जाता है 100 plus आपको sports mode मिल जाएंगे heart rate monitor मिल जाता है sleep monitor मिल जाता है music control कर सकते हो call attend कर सकते हो alarm clock मिल जाता है notification reminder वगरा भी देखने को मिल जाता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसमें भी आपको amulet display देखने को मिल जाती है 80 days का battery backup कर देगा अगर आप normal use करते हो अगर आप heavy use करते हो अपनी smart watch को तो 9 to 10 days का battery backup आपको परवाइड कर देती है तो भी अगर आपने जाना amazed fit किया आप जा सकते हो अगर आपने सिफ चाओड करनी है आप चाओड भी कर सकते हो चाओड करने के पैसे नहीं लगते है स्पैसिफिकेशन मैं ने आपको बता दिया बाइंक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आपने smart watch के और जाना है बाइं करना चाते हो देख लेना बाइं जैसे करना चाते हो कर सकते हो मैं जितनी भी smart watch बता तो इनमें से कोई भी अगर आप ले लेते हो आपके पैसे नहीं खराब जाने बाले बाइं जैसे भी यूज करना है कर सकते हो आगी बात करते है number 3 की number 3 की बात करू number 3 पर यार मैंने रखिया हुआई वाच जी टी टू को अगर इस स्मार्ट वाच की बात करू ये चार डिफरेंस ट्रैक्स के कलर में देखने को मिल जाती है कारें एव उन चिप सैट के साथ देखने को मिलती है चाहिए पडार के बात करती है तो आपके लिए क्लासिक अडिशन बैस्त दील होने वाला उसलीप मोनीटर मिल जाता है हो तो औरट दो मोनीटर मिल जाता है मिल जाता है दूuप सीनने घर डालाऊच ट्रॉ स्थे स्टों जस्थथ मजया uğaskारयш altogether भी आप खुद भी जाओड कर लें ना पाइंक लिंक इसका भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा आगे बात करते हैं नमबर टू की नमबर टू की बात करूं नमबर टू पर यार मैंने रखिया है ओपो वाच फॉरी वन एमम को तो यार अगर मैं इस स्मार्ट वाच की बात करूं सबसे पहले आपको पॉजितिव कमेंट देखने को मिलेंगे 4.5 रेटिंग मिल जाएगी बहुत लोगों ने पसंद किया बहु सब्सक्राइब कर देखने को मिल जाते हैं उसके बाद आपको 40 डेस का बैटरी बैकप पर वाइड कर देती है अगर आप पावर सेविंग मोड पर रखते हो ठीक है आपको स्पोर्स मोड मिल जाते हैं आईफोन एंड्रोड के लिए दोनों के लिए पोफर्टी होने वाली ह प्लस मैं आपको बता देना चाहते हो इसमें भी आपको हाट रेट मॉनिटर मिल जाता है स्पोर्स मोड मिल जाते हैं और इसकी डिजाइन लुक वगराद भी बहुत ही जड़ा से यह बिल्ड क्कॉल तगडी देखने को मिल जाते हैं तो अब अगर आपने जाना है ओपो व Amazfit GTR 2 को अगर इस स्मार्ट वाच की बात करूं स्पैसिफिकेशन की सीदी बात करते हैं तो यह स्मार्ट वाच जो है पहले इसका प्राइज आपको 18,000 देखने को मिलता है लेकिन अभी इसका प्राइज कम हो गया आपको 13,000 के बज रेंज में हुआ Amazfit GTR 2 देखने को मिल जाती है आपको 3D curved bezel-less design देखने को मिलेगा 14D का बैटरी backup प्रवाइड कर देती है सिंगल चार्ज पर आपको heart rate monitor मिल जाता है SPO 2 monitor मिल जाता है stress monitor भी आपको देखने को मिल जाता है आपको 580M rating मिल जाती है waterproof smart watch है 12 building sports mode मिल जाती है alexa build-in मिल जाता है voice assistant देखने को मिल जाता है दो addition में देखने को मिल जाती है classic design में देखने को मिल जाएगी sports edition के साथ देखने को मिल जाएगी तो भी अगर आप gaming के लिए लेना चाहते हो तो sports edition आपके लिए perfect है इसको यूज करने के लिए तो यार अगर आपका बज़ेट 15,000 है इस प्राइच रेंज में मैंने आपको टॉप बैस्ट स्मार्ट वाच बता दिये जो भी लेना चाहते हो आप ले सकते हो लेकिन जो नमबर वान पर है उसमें आपको सीरी भी मिल जाता है जीपेस ऑप्शन भ लेकिन जो भी लेना चाहते हो आप ले सकते हो सभी के बाइंक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे मैंने टॉप फाइव आपको बताइए है टॉप फाइव में से जो भी लेना चाहते हो आप ले सकते हो आपके पैसे खराब नहीं होने वा देना उनको पी गया दना अजिके अनल को करते सब्सक्राइब, वीडियो को करते लाइक, फॉल्व, लिंक को वगार आपको दिस्क्रिप्ट्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उसको चाहुआ करते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ, तेंक्यू एए पाने खाने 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 उनकाल